नमस्कार, आज हम मिक्स वेज परांठा बनाएंगे दो तरह से। वाह क्या मज़ेदार और स्वादिष्ट चीज़ी परांठा बनकर तैयार हुआ है। इसे आप नाश्ते में खाइए और बच्चों को टिफ़िन में भी आप दे सकते हैं। इसको बनाने के लिए दो कप आटा लिया है, एक चौथाई कप बारीक कटे हुए प्याज, गोभी ग्रेट की हुई गाजर एक बड़ा चम्मच, बारीक कटी हुई कैप्सिकम दो बड़े चम्मच, बारीक कटी हुई चीज़ दो बड़े चम्मच, नमक आधे छोटे चम्मच या स्वाद अनुसार, लाल मिर्च पाउडर आधे छोटे चम्मच या स्वाद अनुसार, एक बारीक कटी हुई हरी मिर्ची, गरम मसाला एक चौथाई छोटी चम्मच, धनिया एक बड़ा चम्मच, बड़ा एक बड़ा चम्मच। सबसे पहले हम एक बाउल में आटा डाल देंगे, उसमें घी या तेल डाल देंगे। घी डालने से जो परांठी है ज़्यादा अच्छी और स्वाद बनती है। हम इसको अच्छी तरह से आटे में मिक्स कर देंगे और एक डो बनाएंगे। थोड़ा थोड़ा करके पानी डालते जाएंगे जितनी हमें ज़रूरत, एकदम से हम पानी नहीं डालेंगे और इसको अच्छी तरह से मसलते हुए आटे को गूंदेंगे। अब थोड़ा सा पानी और हमें डालना है और इसको दबा दबा कर अच्छे से गूंदेंगे। आटा बनकर तैयार हो गया, डो हमारा तैयार हो गया है, ना ज़्यादा नरम और ना ही ज़्यादा ये सख्त है। अब हम थोड़ा सा घी लगा देंगे ऊपर ताकि ये सूखे ना, और कवर करके इसे हम 20 मिनट के रेस्ट दे देंगे। एक मिक्सिंग बाउल लेंगे। सबसे पहले हमने गोभी डाल दी है, बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे। सब्जी आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। कैप्सिकम, गाजर डाल दी है, हरी मिर्ची, तीखा आप अपने स्वाद अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। गरम मसाला डाल दिया है, लाल मिर्च पाउडर आप अपने पसंद के मसाले और भी डाल सकते हैं, जो नहीं खाते उनको निकाल सकते हो। हरा धनिया डाल दिया है, इसमें इसका स्वाद बहुत ही ज़्यादा आता है। अब हम इसमें बटर डाल देंगे, ये ऑप्शनल है। चीज़ डाल देंगे। चीज़ डालने से बहुत ही चीज़ी और मुलायम बनेगा, बटर डालने से इसमें स्वाद आ जाएगा। अब हम इसमें नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार। बटर आपकी इच्छा है डाले चाहे नहीं डाले। सभी चीज़ों का डालकर हम स्टफिंग को तैयार कर देंगे। स्टफिंग बनकर तैयार हो गई है। आप इसका नमक मिर्च वगैरह इस स्टेज पर टेस्ट करके डाल सकते हो। 20-25 मिनट के बाद हम आटे को थोड़ा सा और गूंद लेंगे ताकि ये और ज़्यादा नरम हो जाए। आटा बिल्कुल परफेक्ट बनकर तैयार हो गया है परांठे के लिए। चलिए अब हम परांठा बनाते हैं। डो में से थोड़ा सा आटा लेंगे और उसे उंगलियों की सहायता से गोल करके थोड़ा सा सूखा आटा लगाकर उसको फ्लैट कर देंगे। बेलन की सहायता से हम गोल रोटी का आकार दे देंगे। इसमें अब हम स्टफिंग डालेंगे। स्टफिंग को बीच में डालेंगे, स्टफिंग ज़्यादा नहीं डालेंगे नहीं तो रोटी फट जाएगी। अब किनारों से पकड़ते हुए हम इसको रोल करके थोड़ा सा हल्के हाथों से दबा देंगे।
दोबारा से इसको सूखा आटे से कवर करेंगे और थोड़ा सा किनारों से दबाते हुए इसको थोड़ा सा प्रेस कर दे जाएंगे और बेलन की सहायता से हम परांठा बनाएंगे। परांठे आप अपने स्वाद अनुसार मोटी या पतली कर सकते हो। परांठा गोल बनकर तैयार हो गया है। उधर हमारा तवा भी गर्म हो गया है। अब हम परांठे को तवे पर डाल देंगे और मीडियम आंच पर इसको हम पका देंगे। ऊपर से हल्का ब्राउन हो गया है। अब हम इसको पलट देंगे। इस पे ब्राउन चटके भी आ गए हैं और थोड़ा सा क्रिस्पी भी हो गया है। अब हम इस पे घी लगा देंगे। घी लगाकर इसको पलट देंगे ताकि इस साइड से भी अच्छी तरह से पक जाए। थोड़ा सा हल्के हाथों से दबा देंगे और दोबारा हम इसके ऊपर इस साइड घी लगा देंगे। परांठे को हम दोनों साइड से क्रिस्पी होने तक बनाएंगे। उलट पुलट कर क्रिस्पी इसको करेंगे। मिक्स वेज परांठा बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसको प्लेट में डाल देंगे। इसके नीचे एक कटोरी रख दीजिए, इससे जो परांठा है मॉइस्ट नहीं होता है। अब हम दूसरी तरह का परांठा बनाएंगे, दूसरे स्टाइल से परांठा बनाएंगे। एक छोटी सी लोई लेंगे, लोई को हम गोल बेल देंगे। थोड़ा सा इसको हम पतला ही बेलेंगे। इसी तरह दूसरे लोई को भी हम पतला बेलेंगे चपाती की तरह और इसके ऊपर हम स्टफिंग को रख देंगे। एक दो बड़े चम्मच, ज़्यादा नहीं डालें। स्टफिंग रख के इसको हम एक जैसा चारों तरफ फैला देंगे और थोड़े से किनारों के साइड में जगह छोड़ देंगे। दूसरी रोटी को हम ऊपर रखकर किनारों से उसको थोड़ा सा दबा देंगे ताकि ये अच्छी तरह से बंद हो जाए और स्टफिंग बाहर ना निकले। उसके बाद हम परांठे को गोल बेल देंगे। ये दूसरी तरह का परांठा बनाया है। चलिए अब हम इसको बनाते हैं। तवा भी हमारा जो है गर्म हो गया है। गरम तवे पर हम इसको डाल देंगे और नीचे की साइड है हम इसको पकने देंगे। चटके दिखने लगे हैं। अब हम इसको पलट देंगे। दोनों तरफ से एक जैसा पकाएंगे। चटके दिख गए हैं। अब हम इसके ऊपर घी या तेल जो भी आप खाते हैं इसको लगा देंगे और दूसरी साइड इसको पलट देंगे। यहाँ से भी क्रिस्पी और चटके वाला बन गया है, चटके दिख रहे हैं। अब हम इस साइड भी घी लगा के इसको टर्न कर देंगे। आप अपने स्वाद अनुसार जितना क्रिस्पी करना है करिए। दोनों साइड से जो परांठा है अच्छी तरह से क्रिस्पी हो गया है, अंदर से पक भी गया है। मिक्स वेज परांठा पककर तैयार हो गया है। अब हम इसे तवे से उतार कर खाने के लिए सर्व करेंगे। क्या मज़ेदार क्रीमी परांठा बनकर तैयार हो गया है। आप इसे बच्चों के लंच में दीजिए और नाश्ते में खाइए और मज़ा लीजिए। अपने अनुभव जरूर शेयर करना कैसे बने हैं। इसे आप अचार के साथ, दही के साथ भी खा सकते हैं, जैसे आपकी इच्छा हो। मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और परांठे खाकर मज़ा लीजिए। देखने के लिए धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, घंटे का बटन दबा दीजिए, नोटिफिकेशन मिल जाएगी।